हेलो दोस्तों, खान एजुकेशन सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम लोग Simplification का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीखेंगे जो हर एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है 106 hundred six into one hundred six minus ninety four into ninety four. देखिए, अगर इसको बेसिक तरीका से बनाने की कोशिश करिएगा तो बहुत लंबा बनेगा, तो हम लोग इसको ट्रिकी अप्रोच में बनाएंगे। तो ट्रिकी अप्रोच में बनाएंगे तो कैसे बनेगा, तो मान लीजिए कि ये वाला जो है ए है और ये वाला को बी मान लेते हैं। तो ये वाला अगर ए है तो ये भी ए हो जाएगा और ये भी बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, ए स्क्वायर अब माइनस बी स्क्वायर। तो A square minus B square का फॉर्मूला आपको पता है, ए प्लस बी होता है और ए माइनस बी होता है, ठीक है। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी के ही फॉर्मूला पर इसको बैठा लीजिए। तो ए प्लस बी यानी एक बार हो जाएगा 106 प्लस चौरानवे और एक बार हो जाएगा 106 माइनस चौरानवे, ठीक है। इस तरह से इसको लिख लीजिएगा। अब 106 में चौरानवे को ऐड करिएगा तो 200 हो जाएगा और 106 में से चौरानवे घटाइएगा तो छः छः बारह हो जाएगा। अब 12 को छः दो से मल्टीप्लाई करिएगा, 12 को 2 से मल्टीप्लाई करिएगा तो 24 हो जाएगा और दो गो जीरो ये वाला लग जाएगा, 2400। ये एकदम ट्रिकी अप्रोच में बन गया। और अगर ये लॉन्ग प्रोसेस में बनाने की कोशिश करिएगा तो बहुत टाइम लग जाएगा और एग्जाम में 30 सेकेंड के अंदर आपको बनाना रहता है। तो ऐसा जब भी क्वेश्चन रहेगा तो ऐसे ही बनाइएगा। आपको अगर ये याद रहेगा तो इतना लिखने का ज़रूरत नहीं है, बस एक बार A plus B A minus B करिए और दोनों को सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अगर ये अच्छा लग रहा है और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 6.5 point five into six point five minus forty five point five plus three point five into three point five को सॉल्व करें, ठीक है। जब भी इतना बड़ा क्वेश्चन रहेगा ना तो आप क्या करिएगा कि शॉर्ट आसान ट्रिक में ऐसे बनाने की कोशिश करिएगा कि इसको मान लीजिए ए और इसको मान लीजिए बी। जब इसको ए और बी मान लीजिएगा ना तो याद रखिएगा कि ये जो बीच में जो भी दिया हुआ है ये आपका two into A into B, two A B दिया हुआ है, क्योंकि आपको अगर इतना लंबा सॉल्व करने कभी नहीं देगा एग्जाम में, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो आपको ट्रिकी अप्रोच में ही समझ रहा है कि आप बना लीजिएगा, इसीलिए आपको यहाँ पे टू ए बी दिया हुआ है। तो इस तरह से अगर हम इसको ए और इसको टू ए बी और इसको बी मान लिए तो क्या हो गया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया। ये ए और ये बी और ये टू ए बी, तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर जब है तो इसी हिसाब से आप क्या लिख लीजिएगा इसको कि six point five minus three point five का होल स्क्वायर। तो देखिए साढ़े छः रुपया में से साढ़े तीन रुपया घटाइएगा तो कितना बचेगा, तीन रुपया बचेगा। तो तीन का स्क्वायर यानी कि नाइन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर ये अच्छा लगेगा और समझ में आएगा तो सब्सक्राइब करिएगा अगर नए हैं तो, और अगर पुराने हैं तो इग्नोर करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन इतना बड़ा है कि अगर आप इसको बेसिक से बनाने की कोशिश करिएगा, जैसे टेन क्लास नाइन क्लास में बनाते थे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो आप क्या करिएगा, इसको ट्रिकी अप्रोच में बनाइएगा। तो ट्रिकी अप्रोच में बनाइएगा तो आप गौर से देखिए कि ये नौ सौ छियालीस, एक सौ संतावन, नौ सौ छियालीस, एक सौ संतावन, नौ सौ छियालीस, एक सौ संतावन, हर जगह दो टाइप का डिजिट है। तो क्या करिए ना कि आप पहला वाला डिजिट को ए मान लीजिए, नौ सौ छियालीस को ए मान लीजिए और एक सौ संतावन को बी मान लीजिए। जब आप ऐसा करिएगा तो ऊपर में क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और इधर हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर और नीचे में हो जाएगा A square plus B square. ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, और इधर ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो A square plus B square minus two A B. ठीक है, उसके बाद नीचे में क्या है, तो ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर। देखिए अब यहाँ पे क्या करिएगा कि ये माइनस टू ए बी या प्लस टू ए बी कट गया, A square A square two A square हो गया और B square B square two B square हो गया, और नीचे में क्या है तो A square plus B square. ठीक है, अब देखिए ऊपर से दो कॉमन ले लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, टू कॉमन ले लीजिएगा तो ऊपर में बच जाएगा ए स्क्वायर, ऊपर में बच जाएगा A square plus B square, और नीचे में क्या बच जाएगा, नीचे में बच जाएगा A square plus B square, और ये दोनों को काट दीजिए तो आपके पास सिर्फ बच गया टू। यही इसका आंसर हो जाएगा। देखने में इतना बड़ा था लेकिन आसानी से ये बन गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं। अगर अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और दोस्तों में शेयर भी करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़तीस सौ संतानवे को नौ सौ निन्यानवे से मल्टीप्लाई करिए। ठीक है, अगर इसको भी बेसिक से करिएगा तो टाइम लगेगा, ट्रिकी अप्रोच में इसको कैसे करिएगा, तो आप पहले इसको लिख लीजिएगा अड़तीस सौ संतानवे और इंटू में नौ सौ निन्यानवे को लिख सकते हैं एक हज़ार माइनस वन। अगर इसको एक हज़ार माइनस वन को फिर से सॉल्व करिएगा तो नौ सौ निन्यानवे ही आ जाएगा, तो इसीलिए हम इसको लिख लिए एक हज़ार माइनस वन। ठीक है, अब अड़तीस सौ संतानवे को क्या करिए कि एक हज़ार से मल्टीप्लाई करिए तो कितना हो जाएगा, तो अड़तीस सौ संतानवे में तीन गो जीरो लग जाएगा। और फिर अड़तीस सौ संतानवे को वन से मल्टीप्लाई करिएगा तो अड़तीस सौ संतानवे होगा, और इसको क्या करिएगा, माइनस में है तो घटाना पड़ेगा आपको इससे। यहाँ पे मान लीजिए आप लिख लिए अड़तीस सौ संतानवे, क्यों लिखे, क्योंकि इससे मल्टीप्लाई किए तो इतना आया, और इसको इससे घटा लीजिए, अड़तीस सौ संतानवे को घटा लीजिए। तो जब आप घटाइएगा तो कितना आएगा, तो जीरो में से सात जाएगा, नहीं जाएगा, दस होगा, दस में से सात गया तीन, नौ में से नौ गया जीरो, और नौ में से आठ गया एक, और फिर ये हो गया छः, छः में से तीन गया तीन, और ये नौ का नौ, आठ और तीन, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, जब भी ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो इसको इसी तरह से बना लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर माइनस नौ सौ अंठानवे का स्क्वायर। देखिए ये भी एकदम दो सेकंड में बनेगा। कैसे बनेगा? तो इसको ए मान लीजिए और इसको बी मान लीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, A square minus B square. तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर का फॉर्मूला आपको पता है, ए प्लस बी होता है और ए माइनस बी होता है, ठीक है। तो ए प्लस बी में नौ सौ निन्यानवे और नौ सौ अंठानवे को जोड़ दीजिए, तो नौ सौ निन्यानवे प्लस नौ सौ अंठानवे, एक बार ए प्लस बी हो गया और एक बार ए माइनस बी यानी नौ सौ निन्यानवे और माइनस नौ सौ अंठानवे, ठीक है। और जब इसको जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, तो नौ आठ सत्रह का सात हो जाएगा और नौ नौ अठारह और एक उन्नीस का नौ हाथ में एक नौ नौ अठारह एक उन्नीस, उन्नीस सौ संतानवे। और जब इसको माइनस करिएगा, जब इसको माइनस करिएगा तो वन बचेगा, तो इसको इससे गुना करिएगा तो कितना आएगा, उन्नीस सौ संतानवे, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये एकदम आसानी से बन गया, लॉन्ग प्रोसेस से कभी नहीं बनाना है, ऐसा क्वेश्चन को हमेशा शॉर्ट प्रोसेस से बनाना है। अगर अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि इस टाइप का maths आपके पास आसानी से पहुंच जाए। धन्यवाद।